प्रधानमंत्री narendra modi की सरकार के आठ वर्ष पूरे होने पर भाजपा द्वारा पूरे देश में कई कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं। इसी कड़ी में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री raghuwar das गुरुवार को दो दिवसीय दौरे पर dhanbad पहुंचे, जहां उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर modi सरकार की उपलब्धियों का बखान किया। साथ ही Jharkhand सरकार को कोसा, निष्क्रिय और निकम्मी सरकार बताया। रघुवर ने कहा कि उनका Jharkhand में पांच साल का कार्यकाल बेदाग रहा है। अभी की सरकार आरोप ढूंढ रही है, लेकिन मिल कुछ भी नहीं रहा है।
मेरी ये मान्यता थी कि विकास और सुशासन भी एक से हम जीत जाएंगे, तो मेरी ये मिथक टूटी। ऐसा नहीं कि विकास एक फैक्टर है, लेकिन विकास के साथ-साथ हमें और बातों पर भी ध्यान देनी चाहिए थी। तो कोई ना कोई कमी हमारे अंदर थी जिसके कारण हम फिर सत्ता में नहीं आए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की राजनीति सिर्फ सत्ता की राजनीति नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की राजनीति है समाज की सेवा करना, चाहे हम पक्ष में रहें चाहे विपक्ष में रहें। हमारी राजनीति राष्ट्र को सेवा के प्रति, भारतीय जनता पार्टी का जन्म ही इसलिए हुआ कि माँ भारती का सेवा करना। सत्ता आती और जाती रहती है। हम दो से आज यहाँ तक पहुँचे।
उन्होंने पूजा सिंघल मामले में भी अपने कार्यकाल की कार्रवाइयों को स्पष्ट किया और कहा कि अभी जो Hemant सोरेन की सरकार चल रही है उसे कायदे कानून का भी ज्ञान नहीं है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि Hemant सोरेन की सरकार ने अधिकारियों को बुलाकर raghuwar das को हर हाल में गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया।
सरकार किसी की भी हो, अधिकारी तो वही रहते हैं। सरकार आती और जाती रहती है, अधिकारी परमानेंट होते हैं। भ्रष्टाचार में डूबा हुआ ये जो Hemant सरकार है कि हम चोर हैं तो आप भी चोर हैं, आप सरकार में हो, किसने रोका? और जहां तक पूजा सिंघल का मामला आप सबको भी जानकारी होनी चाहिए, हमने कभी नहीं रोका। अगर रोक, रोका होता तो आज ये मामला कोर्ट में नहीं जाता। दो किसी भी अधिकारी की जब चाहे भ्रष्टाचार पे हो, चाहे बीडीओ हो, सीओ हो, सेक्रेटरी हो, चीफ सेक्रेटरी हो, जब व्यभिचार भ्रष्टाचार करता तो दो एक्शन होता है, एक क्रिमिनल एक्शन होता है, एक विभागीय कार्रवाई होता है। तो ऑलरेडी क्रिमिनल एक्शन चल रहा था, उसी क्रिमिनल एक्शन के तहत जब कोर्ट ने पकड़ा ईडी को दिया तो राम विरोध सिन्हा इंजीनियर ने कहा कि फाइव परसेंट कमीशन डीसी कार्यालय जाता है।
वो क्रिमिनल केस तो चल ही रहा था, उसी में ना गया पूजा सिंघल, उसी में ना गया राम विनोद सिन्हा जेल। दूसरा कार्रवाई चल रहा था विभागीय कार्रवाई। तो विभागीय कार्रवाई चलता है अनुशासनात्मक कार्रवाई करने के लिए, डिसमिस करना है कि सस्पेंड करना है, वो अलग पार्ट हो गया। क्रिमिनल जो इन्होंने किया था वो अलग पार्ट है, तो ऑलरेडी क्रिमिनल केस चल रहा था। विभागीय कार्रवाई में उस समय अपर मुख्य सचिव एपी सिंह के अध्यक्षता में, वो भी सेमी जुडिशियल होता है, उसमें किसी का इंटर ना आपका इंटरफेयर हो सकता है, मेरा इंटरफेयर हो सकता है, सेमी जुडिशियल होता है।
प्रधानमंत्री narendra modi के आठ वर्ष की उपलब्धियों की चर्चा करते हुए raghuwar das ने कहा कि Jharkhand modi जी के दिल में बसता है। उन्होंने Jharkhand को लॉन्चिंग पैड का नाम दिया था। इसी Jharkhand से उन्होंने देश के पचपन करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत योजना कार्ड की लॉन्चिंग की थी। साथ ही कई योजनाओं की शुरुआत Jharkhand से ही उन्होंने की। रघुवर ने कहा कि Jharkhand में मामला चाहे आईआईटी का हो या फिर से सिंदरी खाद कारखाना चालू करने का, बिजली उत्पादन बढ़ाने का, सिंचाई योजना को विस्तार देने का हो, modi सरकार ने Jharkhand की मदद की।